गोडसे को भगवान कहने वाले पर कोई कानूनी कार्रवाई नहीं हो रही है। गोडसे हत्यारा नहीं है। गोडसे ने भारत की संस्कृति, डेमोक्रेसी और भारत की की जो तहजीब है उस पर हमला किया। उसके लिए बीजेपी के प्रवक्ता कहते हैं वो गलत नहीं है, सांसद कहते हैं गलत नहीं है, और उनको देश में ऊंचे सम्मान के साथ देखते हैं, उस पर कार्रवाई नहीं होगी। जब आप कहते हो कि बलात्कार शाहीन बाग में ऐसा नहीं हो जाए, एमपी का पूरा बयान आता है, और अनुराग ठाकुर कहते हैं गोली मार देनी चाहिए, तो ये वो लोग गोली मारने की बात कर रहे हैं जो अंग्रेजों की दलाली की है। हाईकोर्ट के आदेश पर आरएसएस के ऑफिस पर झंडा लगा। जो लोग देश की आज़ादी में बाबा साहब अंबेडकर का पोता, उसको कह रहा है गोली मारो, जो अम्बेड बाबा साहब अंबेडकर ने, जिन्होंने देश की आज़ादी में जिस कुर्बानी दी, भगत सिंह जिन्होंने देश की आज़ादी के लिए कुर्बानी दी, उसके नेफ्यू को गोली मारो, गांधी के पोता को गोली मारो, नेहरू के नाती को गोली मारो। मतलब एनआरसी सीएए के पक्ष में जो नहीं है, देश विरोधी है, उसको गोली मार दो, उस पर केस नहीं होगा। जब बदला लेने की बात जोगी करते हैं और खून का आंसू बहा देंगे और कुत्ते की मौत मारेंगे, उनके मन से रघुराज सिंह मंत्री ने कहा, और कहते हैं कि बेटियों को और औरतों को सड़कों पर बैठा दिया मैंने। ये लगातार जिस तरीके की हमले और शाहीन बाग और शरजील, सर आप जो देश भाजपा की बात ना करे, आरएसएस की बात ना करे, वो आतंकवादी हो जाए। शरजील के पिता जदयू भाजपा से चुनाव लड़े थे। शरजील यदि संविधान के विपरीत कोई बात किया है, उस पर कार्रवाई हो, पप्पू यादव पर हो, किसी पर हो, लेकिन आप लगातार एक छोटी सी बच्ची एनआरसी के पक्ष में कोई गीत बनाया, उस पर भी आप बंगलोर में कल केस कर दिए देश विद्रोह, देश विरोधी। तो ये आप लगातार जो लोग एनआरसी के खिलाफ बात करेंगे उसको आप देशद्रोही बनाकर, हो सकता है कल आप कन्हैया को भी देशद्रोही बना दीजिए, फिर किसी को और को देशद्रोही बना दीजिए। कल मांझी साहब इस देश के लगभग अंबेडकराइट विचारधारा के फूले, वाल्मीकि, पेरियार के जो लोग हैं वो इस देश में माइनॉरिटी, मुस्लिम, अनुसूचित जनजाति, दलित और अत्यंत पिछड़ा जिन पर हमला है एनआरसी सीए के द्वारा, आपको पता होना चाहिए कि तोगड़िया ने 14 करोड़ दलित आदिवासी और अत्यंत पिछड़े को एनआरपी के बाद जो कानून लागू होगा उसमें अलग कहा है कि वो अलग हो जाएंगे। तो ये मुसलमानों पर बहाना है, हमला दलित आदिवासियों पर है जो बीजेपी के विरोध में वोट करते हैं।
पप्पू जी अभी कल भी आप ये ना- ये बयान दिए हुए थे। पप्पू जी ये बताइए, आज आपको जीतन राम मांझी से मुलाकात हुई है, आज क्या बातें हुई हैं?
मांझी साहब हमारे लीडर हैं, मांझी साहब बिहार के लीडर हैं। मांझी साहब चाहते हैं कि जो देश आज अस्थिर है, और हम भी चाहते हैं, हम चाहते हैं कि हम लोग एक होकर के वर्तमान समय में जो नफरत की राजनीति और देश को तोड़ने की राजनीति जो हो रही है, और सबसे ज़्यादा इस हिंदुस्तान में 28% दलित आदिवासी अनुसूचित जनजाति जो सभी लोग हैं, ये राजनीतिक, आर्थिक, सामाजिक रूप से उन्हें कमज़ोर करने के लिए, उनकी ज़मीन छीनने के लिए, नीतीश कुमार जी का भी जो आज जल जंगल जमीन चला, वो सबसे ज़्यादा हमला दलित आदिवासियों के ज़मीनों पर हमला हुआ। मांझी साहब हम दोनों आदमी, हमारी साफ फीलिंग है, मैंने पहले भी कहा था कि चाहे कांग्रेस ने मीरा कुमार जी का नाम सामने मिलाया, मुझे अत्यंत खुशी होगी जब कोई दलित अत्यंत पिछड़ा प्राइम मिनिस्टर के रूप में एक गठबंधन बना करके हम बिहार में आगे चलते हैं। और कांग्रेस इसका नेतृत्व, हमने मांझी साहब से आग्रह किया है कि आप कांग्रेस से वार्ता करें, आप उपेंद्र कुशवाहा जी से भी बात करें, हम प्रशांत किशोर जी से भी बातचीत किए हैं। हम चाहते हैं कि एक गठबंधन में सब वामपंथी पार्टी भी रहे, कन्हैया जी भी रहे, हम मांझी साहब, कन्हैया, वामपंथी पार्टी, कांग्रेस। तो हमने आग्रह इनसे, उपेंद्र कुशवाहा जी, हमने आग्रह किया है कि सर आप जाएं, आप बात करें, ज़रूरी है। चाहता हूं कि जीतन राम मांझी को घोषित करें, ये मेरा सवाल नहीं है। मेरा सवाल है कांग्रेस ने जो बात मीरा कुमार जी के बारे में कही, एक लाइन उन्होंने लिया। हम भी चाहते हैं कि दलित अत्यंत पिछड़ा, मेरी साफ मानना है कि कांग्रेस एक लीडरशिप दे, आगे आए।
वर्तमान समय में एनआरसी, सीएए और एनपीआर में जो बाम सेफ अंबेडकर विचारधारा, भीम, चंद्रशेखर, हम चाहते हैं चंद्रशेखर भी साथ आए, मांझी साहब लीडरशिप के रूप में हम लोग के साथ बिहार में रहे, पप्पू यादव हैं, कन्हैया है, रघुवंश बाबू हैं, सभी लोग हम लोग।
मतलब पप्पू जी मतलब मतलब कहा जाए कि अगर आरजेडी को छोड़ दिया जाए तो आने वाले विधानसभा में एक नई गठबंधन तैयार हो सकती है।
सर मैं किसी को छोड़ने की बात नहीं कर सकता हूं, बहुत बात क्लियर है। मैं एक मजबूत गठबंधन चाहता हूं ताकि बीजेपी जो लगातार इस देश को तोड़ने की, देश के बाबा साहब अंबेडकर के विचारधारा के ऊपर जो हमला, या देश अंबेडकर विचारधारा पर चलेगा या देश गांधी और भगत के विचारधारा पर चलेगा।
बिहार और झारखंड की तमाम खबरों के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।